जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath defence education YouTube channel पर। आज की वीडियो आप सबके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाली है। आज हम डिस्कस करेंगे सोल्जर ट्रेडमैन पंजाब सेंटर का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, जो कि हमारा हाल ही में हुआ है अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। सो सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे क्योंकि सोल्जर जीडी का ऑल सेंटर का एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका था और आपको ये जो है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे सोल्जर जीडी के पेपर के लिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं हम जीके के, जो कि सामान्य ज्ञान का हमारा पोर्शन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी बीमारी मच्छर के काटने से नहीं होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, फीवर, डेंगू, चिकनगुनिया या फिर जॉन्डिस। तो मच्छर के काटने से कौन सी बीमारी हमारी नहीं होती है? वो है हमारी जॉन्डिस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, देश में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? Where is the Bhabha atomic research centre located in the country? तो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर हमारा स्थित है ट्रांबे में। यहाँ पे अगर मुंबई ऑप्शन में होता तो मुंबई आपका सही आंसर रहने वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? Who was the guru of Gautam Buddha? Kapil, Abdullah, Patanjali या अलारा कलमा। तो काफ़ी डिफ़िकल्ट यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया था, यूनिक सा क्वेश्चन यहाँ पे ये बनाया गया था। गौतम बुद्ध के गुरु जो थे उनका नाम था अलारा कलमा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? सबसे हाईएस्ट पठार जो है भारत का वो कौन सा है? लद्दाख, तिब्बत, दक्कन या पामीर। तो इसका जो सही आंसर है वो है दक्कन का पठार। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबड़ की बल्कनीकरण के लिए रबड़ में क्या मिलाया जाता है? तो रबड़ में ऐसी कौन सी चीज़ ऐड की जाती है ताकि उसको हार्ड बनाया जा सके? तो वो है हमारा सल्फर। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी प्रथम भारतीय अभिनेत्री है जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ऐसी कौन सी अभिनेत्री है भारत की जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो उनका नाम है नरगिस दत्त। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नरगिस दत्त जो है ये इनका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने करो या मरो का नारा कौन से आंदोलन में दिया था? डू और डाई का जो स्लोगन था गांधी जी के द्वारा दिया गया था वो किस आंदोलन में दिया गया था?
असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन या फिर भारत छोड़ो या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है भारत छोड़ो आंदोलन में ये दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में रेलवे स्टेशन नहीं है? नागालैंड, गोवा, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश। तो सिक्किम में जो है वो अभी तक कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहित नदी किसकी सहायक नदी है? तो किसकी लोहि लोहित नदी जो है वो किसकी एक सहायक नदी है? तो वो आपका आंसर रहेगा ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र की जो है लोहित नदी एक सहायक नदी है। जैसे गंगा की सहायक नदी यमुना है, वैसे ही ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी लोहित नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु का कौन सा शहर भारत का निटवेयर कैपिटल के नाम से जाना जाता है? तिरुचि, चेन्नई, मदुरई या फिर तिरुपति। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा तिरुपति। ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहने वाला है। सॉरी ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी सागर डैम, कोटा बांध, राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो ये तीनों के तीनों डैम जो हैं ये चंबल नदी के ऊपर बनाए गए हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि किस राज्य में है ये हमारे डैम पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक द्वारा चलाए गए आंदोलन का नाम क्या रखा गया था? रोलेट एक्ट था, भारत छोड़ो था, होम रूल था या फिर इनमें से कोई नहीं। तो होम रूल जो है वो एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के द्वारा चलाए गए आंदोलन का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा गया था ये सोल्जर ट्रेडमैन में। सिक्किम के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? Who is the current chief minister of Sikkim? तो सिक्किम के जो वर्तमान के सी एम हैं उनका नाम है प्रेम सिंह तमंग। ऑप्शन बी जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। सो, आपको Army जी डी के लिए करंट अफेयर के ऊपर भी थोड़ा सा फोकस करना है, क्योंकि करंट अफेयर के क्वेश्चन भी अब धीरे धीरे पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन था, अफगानिस्तान की राजधानी का क्या नाम था? आ, क्या नाम है? तो काबुल जो है वो हमारी अफ, अफगानिस्तान की कैपिटल है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला है हमारा, पहले का अगर अंतिम है तो साथी का क्या होगा? रीजनिंग काफ़ी इजी I थी पेपर के लिए। तो अगर पहले का जो है वो अगर अंतिम बताया गया है तो साथी का क्या आएगा? तो साथी का जो है वो ऑप्शन डी सही रहेगा, विरोधी जो है वो इसको यहाँ पर कह कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प अलग है। अलग मतलब डिफरेंट कौन सा है, जैसे दिल्ली, यंगून, मुंबई, बेंगलुरु। तो इसका जो यंगून ऑप्शन है ये बिल्कुल अलग है, क्योंकि दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु हमारे शहर हैं और यंगून हमारे एक शहर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं करते हैं, फाइंड the right option. आपको सही यहाँ पे बताना है। जैसे ड्रिल का काम है सुराख करना, वैसे ही छलनी का काम क्या होगा? तो छलनी का काम जो है वो छानना यहाँ पे रहेगा। तो ऑप्शन डी जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहने वाला है, छन्नी का हो जाएगा यहाँ पर छानना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर टॉम को अड़तालीस कहा गया है, डिक को सत्ताईस कहा गया है, तो हैरी का क्या कोड होगा? तो हैरी का यहाँ पे जो कोड रहने वाला है वो रहेगा हमारा सेवेंटी। अब सेवेंटी कैसे आएगा वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देता। जैसे टॉम है, यहाँ पे सारे ये जो है नंबर को ऐड करके यहाँ पे बनाया गया है। जैसे जैसे टी जो है वो हमारा ट्वेंटी नंबर के ऊपर आता है, उसके बाद ओ जो है हमारा कौन से नंबर के ऊपर आता है, ओ जो है वो हमारे पंद्रह नंबर के ऊपर आता है, ओ जो है वो हमारे पंद्रह नंबर के ऊपर आता है। वैसे ही हमारा एम जो है वो तेरह नंबर के ऊपर आता है। अगर सबको मैं ऐड करता हूँ तो मेरे पास बनता है अड़तालीस। वैसे ही डिक कि अगर सभी अल्फ़ाबेट को उनके नंबर को ऐड किया जाता है तो बनता है सत्ताईस। वैसे ही हैरी को अगर हम ऐड करते हैं तो बन जाता है हमारे पास सेवेंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको बताया गया था कि ये जो आपके पास वर्ड दिया गया है इसे कौन सा ऑप्शन नहीं बनाया जा सकता। सो फर्स्ट ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। रिलेशन जो है वो हम यहाँ से नहीं बना सकते, क्योंकि यहाँ पे आप ध्यान से देखना रिलेशन में जो है वो एक हमारा एल वर्ड है, लेकिन ऊपर वाले शब्द में हमारे पास एल कहीं भी नहीं है, तो रिलेशन जो है वो इसे नहीं बनाया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य विज्ञान जनरल साइंस का पोर्शन ये रहने वाला था। ये इजी से मॉडरेट लेवल का आपके लिए आया था। फर्स्ट क्वेश्चन है, चूहा मारने वाले रासायनिक जहर का नाम क्या है? तो चूहे मारने वाला जो रासायनिक जहर है उसका नाम है जिंक फॉस्फाइड। ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आर्टिफिशियली कुक करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो उसका नाम है एसिटिलीन। अगर यहाँ पे इथीन या एथीन ऑप्शन होता तभी हमारा वो बिल्कुल सही आंसर रहने वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु सबसे कम अभिक्रियाशील है? तो ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा यूनिक आया था और थोड़ा सा डाउटफुल क्वेश्चन है, क्योंकि आ, एल्यूमिनियम और सिल्वर दोनों जो हैं वो हमारे सबसे कम अभिक्रियाशील करती हैं, लेकिन यहाँ पे आ, मैं अपने अकॉर्डिंग अगर बात बताऊँ तो यहाँ पे एजी जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, H two S O four क्या है? यौगिक है, क्षार है, अणु है या फिर अम्ल है? तो H two S O four जो है वो हमारा एक एसिड है, इसलिए ऑप्शन डी अम्ल जो है वो इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर किसी मरीज की नाड़ी की जांच क्यों करता है? हृदय गति जानने के लिए, वजन के लिए, आंखों के लिए या खून जानने के लिए? तो हृदय गति को जानने के लिए डॉक्टर जो है वो मरीज की नाड़ी की जांच करता है ताकि उसकी पल्सिस से हमें उसके बारे में पता चल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राणी अपने पूरे जीवन में पानी नहीं पीता? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा कंगारू रेट। ऑप्शन बी जो है कंगारू रेट, ये इसका सही आंसर है। ये अपने पूरे जीवन में कभी पानी नहीं पीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना क्या कहलाता है? काफ़ी इजी क्वेश्चन था। रोटेशन जो हमारी अर्थ करती है सन के अराउंड, उसको परिक्रमा कहा जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty eight, lead pencil में लेड की मात्रा का अनुपात कितना होता है? तो लेड पेंसिल में ग्रेफाइट का यूज़ किया जाता है, उसमें लेड की मात्रा जो है वो ज़ीरो परसेंट यहाँ पर रहती है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन युक्त रक्त फेफड़ों से आता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो है वो हम कहते हैं लेफ्ट आर्टरियम। ऑप्शन डी जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छी तरह से कटा हुआ हीरा अधिक चमकता है क्योंकि हीरा जो है उसका सबसे ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है टू पॉइंट फोर टू उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, और ये सबसे ज़्यादा चमकता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, मतलब कि मल्टीपल रिफ्लेक्शन यहाँ पे हीरे में होती है, डायमंड में, उस वजह से ये चमकता है, जिसको अधिकतम आंतरिक परिबंधित के कारण बोल सकते हैं या फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन उसको बोला जा सकता है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे दृष्टि संबंधी भ्रम माना जाता है? तो दृष्टि संबंधित भ्रम जो है यह हम मानते हैं मा, माना जाता है मृग तृष्णा को। रेगिस्तान में ये मोस्टली होता है, जिसको मिरेज के नाम से भी हम जानते हैं। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटम की खोज किसने की थी? Rutherford, John Dalton, Madame Curie या जेम्स चैडविक? तो थर्टी टू जो हमारा क्वेश्चन है उसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा जॉन डॉल्टन। जॉन डॉल्टन ने सबसे पहले एटम की डिस्कवरी की थी। नेक्स्ट वन है, बादल वातावरण में इसलिए तैरते हैं क्योंकि उनमें कम दाब होता है, कम चिपचिपापन होता है, कम ताप होता है या फिर कम घनत्व होता है। उनका जो है वो अगर कम घनत्व है मतलब लेस डेंसिटी होती है, उसी के कारण जो है वो बादल वातावरण में तैरते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लिटमस कहाँ से प्राप्त होता है? तो लिटमस जो है वो काई से प्राप्त किया जाता है, जिसको लिंचन के नाम से भी हम जानते हैं। और दो टाइप के लिटमस होते हैं, ब्लू लिटमस और रेड लिटमस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से तापमान पर सेल्सियस और फारेनहाइट पैमाना बराबर होता है? तो ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जिसपे सेल्सियस और फारेनहाइट की स्केल जो है वो इक्वल रहती हैं? तो ये हमारा option C minus forty degree centigrade जो है वो हमारा इसका सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट जो है वो हमारा मैथ का पोर्शन है। सबसे पहला क्वेश्चन है, दो क्रमागत सम संख्याओं का योग क्या है जिनके वर्गों का अंतर चौरासी है? सो, इसका जो सही आंसर रहेगा वो हमारा बयालीस यहाँ पर रहने वाला है। इस क्वेश्चन का अगर मैं सॉल्विंग प्रोसेस बताऊं तो दो हमने संख्याएं लेनी है, जैसे कि आपने एक एक्स स्क्वायर एक संख्या ले ली, सॉरी एक्स स्क्वायर मैंने यहाँ पे एक संख्या ले ली और दूसरी जो है वो मैंने कौन सी ले ली, दो सम संख्याएं, मतलब कि दूसरी मैंने ले ली x plus two. अगर मैं उसका भी क्या करता हूँ, अगर मैं उसका भी स्क्वायर करता हूँ तो ये किसके इक्वल आएगा, तो ये हमारा आएगा चौरासी के इक्वल, चौरासी के इक्वल आ जाएगा ये। तो यहाँ पे बोला गया है दो क्रमागत जिनके वर्गों का अंतर, वर्गों का अंतर का मतलब है कि यहाँ पे ये वाली चीज़ जो थी वो हमारी किस में होनी थी, ये वाली चीज़ हमारी माइनस की फॉर्मेट में जानी थी। तो यहाँ पे x square minus x plus two का whole square is equal to eighty four आना था। यहाँ पे हमारा फॉर्मूला वर्क करना था जिसके बेसिस पे हम जो है वो इसका आंसर निकाल सकते हैं और फोर्टी टू जो है वो इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the reciprocal of two three by four. जब हम इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास ये मैंने लिखा है टू थ्री बाई फोर। जब हम इसको ओपन किया टू फोर को टू से मल्टीप्लाई किया, एट एट और थ्री हमारे ऐड हो गए तो ये बना इलेवन बाई फोर। जब हम इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा four by eleven. Option D इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है two x x minus one equal to minus three. तो हमें x की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है। तो यहाँ पे जो x की वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी वो हमारे पास क्या रहने वाली है, option A three by five हमारे पास रहेगी, क्योंकि जैसे जब हम इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या रकम बताई गई है, टू एक्स हमारे पास दिया गया है, नीचे हमारे पास है x minus one और इक्वल कर दिया है माइनस ऑफ थ्री। अब ये जो है एक्स माइनस वन ये दूसरी साइड जाएगा तो हमारे पास क्या बन जाएगा, two x is equal to, ये एक्स माइनस वन दूसरी साइड जाके माइनस में हो जाएगा, सॉरी मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो जब मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री से तो यह आ जाएगा three minus three of x, minus minus plus हो जाएगा और यह आ जाएगा हमारे पास थ्री। अब ये जो है ये थ्री एक्स दूसरी साइड जाएगा क्योंकि एक्स वाली टर्म को एक्स वाली से ही प्लस माइनस किया जाता है, तो जब थ्री दूसरी साइड जाएगा ये माइनस से प्लस में हो जाएगा तो ये हो जाएगा five x is equal to three, और अगर अगर एक्स निकालना है तो एक्स आ जाएगा थ्री बाय फाइव। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री है तो उनको क्या कहा जाता है? तो उनको जो है वो सप्लीमेंट्री एंगल यहाँ पर कहा जाता है, अनुपूरक कोण उनको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमला ने एक संतरे का थ्री बाई फाइव हिस्सा खाया, उस संतरे का शेष हिस्सा सोनू ने खाया, तो कितना हिस्सा सोनू के द्वारा खाया गया? तो थ्री बाई फाइव जो है थ्री बाई फाइव जो है वो किसके द्वारा खाया गया है? वो खाया गया है कमला के द्वारा। अब नीचे जो चीज़ होती है वो टोटल है, टोटल में से तीन हिस्सा जो है वो कमला ने खा लिया, तो बचा कितना, दो हिस्सा बचा, कितने में से, पाँच में से, तो टू बाई फाइव जो है वो इसका सही आंसर रहेगा। ऑप्शन डी जो है वो इसका सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजय और विजय की आयु का अनुपात थ्री रेशो फोर है, पाँच साल के बाद उनकी आयु का अनुपात चार पाँच हो जाएगा, तो विजय की वर्तमान आयु आपको बतानी है। तो यहाँ पर क्या बताया गया है, जो एक हमारा अजय है और एक है विजय, उनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, इसका है थ्री और इसका है हमारा फोर। अब बोला कि पाँच साल के बाद, पाँच साल के बाद क्या हो जाता है, इनका रेशो चार हो जाता है और इनका पाँच हो जाता है। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे कितने का गैप हुआ, एक का, यहाँ पे चार से पाँच में गया एक का गैप। तो हम बोल सकते हैं कि रेशो ने बोला कि वो एक साल बढ़ा, लेकिन क्वेश्चन ने बोला पाँच साल बढ़ा। तो हम वन इक्वल टू क्या कर सकते हैं, तो दोनों को कंपेयर करना है, वन किसके इक्वल आ जाएगा, फाइव के इक्वल। और अगर हमें विजय की वर्तमान आयु निकालनी तो विजय है चार का रेशो का, तो इसकी गुणा कर देंगे पाँच के साथ, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बीस। तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त के क्षेत्रफल में वृद्धि का प्रतिशत क्या होगा जिसकी परिधि पचास प्रतिशत अगर बढ़ जाती है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी एक सौ पच्चीस जो है वो इसका सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शुद्ध वर्ग नहीं है, मतलब कि एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। आपको पता है सौ जो है वो दस का आता है, अठारह किसी का नहीं आता, एक सौ इक्कीस ग्यारह का आता है और इक्यासी जो है वो हमारा नौ का आता है। इसलिए अठारह जो है ये एक हमारा परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट चौवालीस का जो सही आंसर रहने वाला है, गणित परीक्षा में, गणित विषय की परीक्षा में कोई विद्यार्थी एक सौ अस्सी अंक की प्रथम प्रश्न में तीस प्रतिशत अंक लेता है और डेढ़ सौ अंक के दूसरे प्रश्न पत्र में वही वह कितने प्रतिशत अंक ले कि उसका कम से कम कितना प्रतिशत हो जाए, पचास प्रतिशत हो जाए। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है हमारा seventy four, seventy four option C इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इजी क्वेश्चन था, सीरीज़ का क्वेश्चन था, one four nine sixteen twenty five thirty six. तो उसके आगे ये जो है ये वन का स्क्वायर होता है, फोर टू का स्क्वायर, नाइन थ्री का, फिर हमारा सिक्सटीन जो है फोर का स्क्वायर है, ट्वेंटी फाइव पाँच का स्क्वायर है, छत्तीस छः का स्क्वायर है, वैसे यहाँ पे आएगा सात का स्क्वायर, तो फोर्टी नाइन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी फिगर को एक तिहाई करने पे अगर सत्तर प्राप्त होता है, मतलब कि कोई फिगर ले ली, मान लो मैंने ले ली एक्स, एक्स को अगर मैंने एक तिहाई कर दिया, मतलब एक्स को मैंने कर दिया वन बाय थ्री, तो मेरे पास कितना प्राप्त होता है, सत्तर प्राप्त होता है। तो आपको एक्स निकालना है, ये थ्री जब दूसरी साइड जाएगा तो सत्तर के साथ गुणा हो जाएगा और जब गुणा हो जाएगा तो ये बना देगा हमारे पास दो सौ दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइंड the average. एक सौ तैंतीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ सैंतीस की आपको एवरेज बतानी है। तो यहाँ पे गैप हमारा सेम है, एक सौ तैंतीस को दो अगर ऐड करेंगे एक सौ पैंतीस बनेगा, एक सौ पैंतीस में दो ऐड करेंगे एक सौ सैंतीस बनेगा। तो जो बीच का नंबर होता है, सेंटर का नंबर, वही हमारी एवरेज होती है, इसलिए ऑप्शन बी एक सौ पैंतीस हमारा सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if A is equal to B then find sixteen A minus B. अगर ए को हमने बी बोल दिया तो हमें सोलह ए माइनस बी की वैल्यू बतानी है। तो अगर ए हमारा बी है तो यहाँ पे मैं बी माइनस बी लिख सकता हूँ या फिर ए माइनस ए लिख सकता हूँ। ए में से ए गया मतलब ज़ीरो, तो ज़ीरो को किसी रकम के साथ गुणा करते हैं तो उसका आंसर आता है ज़ीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए और बी किसी टैंक को बीस और तीस मिनट में भरते हैं, अगर दोनों भरें तो कितना समय लगेगा। यहाँ पे बताया गया है कि जो ए है वो बीस मिनट में भरता है और जो हमारा बी है वो हमारा भरता है तीस मिनट में। एल सी एम लेंगे, एल सी एम कितना आ जाएगा हमारा साठ एल सी एम आएगा, बीस से जाएगा ये तीन बार में और तीस से जाएगा ये दो बार में। तो टोटल जो काम है वो है हमारा साठ। ए करता है तीन और बी करता है दो, तो ए और बी दोनों करते हैं पाँच काम और टोटल है हमारा साठ। तो साठ से हम पाँच को भाग कर देंगे तो आ जाएगा हमारे पास बारह मिनट। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार सौ पचास सेब में से तीस प्रतिशत सेब खराब हो गए तो इनमें से अच्छे सेब की संख्या क्या है। प्रतिशत का क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हमेशा हंड्रेड से ही आपको कैलकुलेशन यहाँ पे करनी है। हंड्रेड में से बोला कि तीस प्रतिशत सेब जो हैं वो ख़राब हो गए, तो तीस प्रतिशत सेब ख़राब हो गए तो बचे कितने हैं हमारे पास, अच्छे सेब कितने हैं, सेवेंटी परसेंट जो हैं वो हमारे पास अच्छे सेब होंगे। हमें अच्छे सेब की संख्या बतानी है, तो टोटल जो है वो हंड्रेड प्रतिशत है, ये हमने रेशियो से पता किया और क्वेश्चन ने बोला कि टोटल कितने हैं, वो है हमारे पास फोर फिफ्टी। तो वन परसेंट की वैल्यू आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं।
वन एक प्रतिशत किसके इक्वल आएगा, वन प्रतिशत आपका आएगा साढ़े चार सौ बटा सौ, तो अगर सत्तर निकालना है तो गुणा सत्तर कर देंगे, तो इसका जो सही आंसर हमारे पास रहेगा वो रहेगा तीन सौ पंद्रह। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आज हम इस वीडियो में डिस्कस किया है हमने ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर जो Army ट्रेडमैन का हुआ था पंजाब सेंटर का, अट्ठाईस अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को ये पेपर हुआ था पंजाब सेंटर का। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और Vijaypath Defence यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।